हाय बच्चों, welcome to coder. आज हम लोग जो बात करेंगे वो बात करेंगे ऊप्स के कॉन्सेप्ट के बारे में। और ऊप्स के कॉन्सेप्ट में सबसे फर्स्ट प्रायोरिटी पर आता है हमारा Class and Object. तो आज हम देखेंगे कि Class and Object क्या होता है, किस तरीके से हम Object को डिक्लेयर करते हैं, किस तरीके से हम Class को डिक्लेयर करते हैं, किस तरीके से Class के अंदर हम Object को क्रिएट करते हैं, तो इसके बारे में हम देखेंगे। तो बच्चों, अभी तक अगर आपने इस Channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो please subscribe the channel CoderJavaTutorial। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आता है What is an class in Java. Class is an group of objects that have common properties. It is a way of binding the data and associate methods in a single unit. A class is a template or blueprint from which type of objects are created. Java is classes based language. We are able to design the program by using classes and objects. Class, आप सभी जानते हो कि जो हमारी Class होती है उस Class के अंदर ही हम क्या करते हैं, ग्रुप ऑफ ऑब्जेक्ट्स को क्रिएट करते हैं और Class के अंदर ही हमारी जितनी भी फंक्शनैलिटी होती है उनको हम परफॉर्म करते हैं। Class हमारा, जो हमारा Class होता है वो ये बताता है कि ये इस Class के अंदर क्या होने वाला है। जैसे अगर मैं Class स्टूडेंट लेता हूं तो मुझे मालूम है कि इसके अंदर केवल स्टूडेंट का डाटा होगा, मतलब बिहेवियर ऑफ द प्रोग्राम आपका Class बता देती है। Java Class बेस्ड लैंग्वेज है। अगर आप लोगों से कोई पूछता है कि what is difference between C and C plus plus, तो आप बोलते हो कि C and C plus plus में क्या है बच्चों, सी हमारी कैसी है, प्रोसीजर ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, और C plus plus क्या है, Object ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज। अगर आपसे कोई पूछता है कि what is difference between C plus plus and Java, तो आप बोलोगे भैया Java भी Object ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है और C भी Object, C plus plus भी Object ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। डिफरेंस क्या है? है अगर आपको कोई प्रोग्राम बनाना है C plus plus में तो आप विदाउट यूजिंग एनी Class आप Java, C plus plus के अंदर प्रोग्राम क्रिएट कर सकते हो, लेकिन Java के अंदर आप क्रिएट नहीं कर सकते हो। आपको Java के अंदर Class तो बनाना ही पड़ेगी। Without class you can't make any program in Java.
So class is very important. अब Class क्या करता है? Class is a collection. Class के अंदर हम fields, methods, constructor, block, nested class and interface, इनको डिक्लेयर कर सकते हैं। Class is a logical entity. काफी बच्चे इस पर कंफ्यूज रहते हैं, बहुत सारे लोग बोलते हैं, मैंने कई बच्चों से क्वेश्चन पूछा कि Class लॉजिकल होता है या फिजिकल होता है, तो बहुत सारे लोग बोलते हैं सर Class, ये जैसे Class जिसमें आप पढ़ा रहे हो सर ये क्लासरूम है और ये तो फिजिकल है, इसको आप टच कर सकते हो। तो मैंने बोला जैसे मान लो ये हमारा रूम है, ये हमारा Class है, ठीक है, तो इसमें आप टच करके बताओ Class को, तो बच्चे क्या करते हैं, वॉल को टच करते हैं, दीवार को टच करते हैं, तो ये दीवार है। बेंच को टच करते हैं, मैंने बोला बेंच है। मतलब Class क्या है, ये सारे क्या है, वॉल क्या है, एक Object है, बेंच क्या है, एक Object है। तो जहां पर ग्रुप ऑफ ऑब्जेक्ट्स होते हैं उस इन्वायरमेंट से मिलकर एक Class बनती है, उसी को हमने Class बोला। जहां पर आपको ये लग रहा है, जहां पर बोर्ड है, जहां पर टीचर है, ये सारे ऑब्जेक्ट्स अवेलेबल हैं, जहां पर बेंच है, ये क्या हो गया, Class हो गया। हाँ या ना? मीटिंग रूम कैसा होता है, जहां पे मीटिंग टेबल हो। तो आपको Object क्या होते हैं, बिहेवियर बताते हैं, उस बिहेवियर के अकॉर्डिंग आप उस पर्टिकुलर Class का नाम देते हो। हाँ या ना? जैसे पर्सन Class होती है, पर्सन कोई होता है क्या? कोई नहीं होता है। Group of people is called person. तो पर्सन के अंदर बहुत सारे लोग आ सकते हैं। इसके बाद हम बात करते हैं, तो आपको हमेशा याद रखना है Class ऑलवेज लॉजिकल। Class हमेशा एक लॉजिकल एंटिटी होती है जिसको हम लॉजिकली नेम देते हैं। Class कभी भी फिजिकल नहीं होता है। Class को ऑलवेज हम कैसे नाम देंगे, लॉजिकल नाम देंगे। अब बच्चों यहाँ पर हम सिंटैक्स देखते हैं किस तरीके से हम Class को डिक्लेयर करते हैं। तो यहाँ पर आपको जैसा दिख रहा है सिंटैक्स के अंदर हमने पब्लिक हमारा क्या है, एक मॉडिफायर है, Class मॉडिफायर है, और यहाँ पर Class नेम देते हैं। आप Class नेम क्या ले सकते हो, according to Java naming convention class name must be, first letter must be capital होना चाहिए। इसको शुड भी बोल सकते हो, पहले मस्ट भी था अभी शुड भी हो गया है, मींस होना चाहिए। अगर आप स्मॉल भी ले लोगे तो भी चलेगा। अब उसके अंदर हम लोग क्या बोलते हैं, इसको क्या बोलते हैं, पैरेंथेसिस। इसको आप बॉडी भी बोल सकते हो। इस बॉडी के अंदर जैसे हमने Class नेम दिया यहाँ पर स्टूडेंट, और स्टूडेंट की यहाँ पर क्या हुई, इसको बॉडी बोलेंगे। इस बॉडी के अंदर जो भी हम Object वेरिएबल मेथड्स को डिक्लेयर करेंगे वो किसका पार्ट होगा, इस Class का पार्ट होगा।
और हमने यहाँ पर इसको क्लोज कर दिया। मींस इसका यहाँ से स्कोप स्टार्ट होगा इस Class का, और यहाँ पर क्या होगा, इसका एंड हो जाएगा। हाँ या ना? तो इसके बाद बच्चों हम बात करते हैं what is an object in Java. तो Class के बारे में हमने देखा, Class की हमने डेफिनेशन देखी और Class क्या होता है, Class का डिक्लेरेशन कैसा होता है, लेकिन Class किसके बिना अधूरी है, ऑब्जेक्ट्स बिना। Without object you can't make any class, हाँ या ना? और बच्चों आपको यहाँ पर Object को समझना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि object is a very important topic in all the programming language. जितने भी Object ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है उनमें सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है object. What is an object in Java? Object is a real world entity. Real world मतलब जो हमारे आसपास रियल है, जैसे मैं हूं, मैं क्या हूं, एक Object हूं, आप क्या हो, आप भी एक Object हो, ठीक है। और जितने भी हमारे आसपास की चीजें हैं ये भी क्या है, एक Object है। तो रियल वर्ल्ड एंटिटी होना चाहिए। उसके बाद object is physical entity, object physical भी होता है, हाँ या ना। Whereas class is a logical entity, और Class क्या होता है, लॉजिकल होता है। Object क्या होता है, फिजिकल होता है। पर्सन, अब पर्सन में कौन person, Lokesh is a person, तो लोकेश इज अ Object और पर्सन इज अ Class, हाँ या ना। अगर मैं एम्प्लॉय हूं तो employ is a class, but what employ कौन है, एम्प्लॉय लोकेश है, हाँ या ना। Object is nothing but instance of a class. बच्चों Object को इंस्टांस भी बोलते हैं। इंस्टांस मतलब जो कौन, जो रन टाइम पे क्रिएट हो, इंस्टांटली, फटाफट, तो इंस्टांस भी बोलते हैं। बहुत सारे लोग कंफ्यूज होते हैं कि व्हाट इज इंस्टांस। अगर आपसे कोई पूछता है कि इंस्टांस क्या होता है तो बहुत कंफ्यूज हो जाता है कि इंस्टांस क्या होता है। भैया इंस्टांस ही Object होता है और Object ही इंस्टांस होता है, हाँ या ना। तो ठीक है, अब यहां पर देखो, एवरी Object कंटेंट थ्री कैरेक्टरिस्टिक्स, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। पहला स्टेट, बिहेवियर, तीसरा आइडेंटिटी। तो अभी तक आपने जितने भी, अ, अधिकतर ट्यूटोरियल्स, जितने भी हमारे ऑनलाइन अवेलेबल हैं ट्यूटोरियल्स या किस कोई भी ऑनलाइन टीचर से आप पढ़ते हो, तो आपको दो चीजें बताते हैं, स्टेट बताते हैं और बिहेवियर बताते हैं। तीसरी चीज कोई भी नहीं बताता है, जिसको हम बोलते हैं आइडेंटिटी। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, इसके बारे में हम बहुत अच्छे से डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर क्या आया, state. State means represent data of an object. Second, behaviour. Behaviour means represent behaviour of an object, data of an object. Behaviour मतलब represent behaviour of an object. जैसे मैं हूं, एक छोटा, एक पर्सन का ले लो, एक रामू है। अब रामू के स्टेट क्या है कि रामू का कलर क्या है, रामू के पास कितने हैंड हैं, रामू के पास कितनी आईज है, रामू कितने तेज गति से दौड़ सकता है, ये सब उसके क्या है, दौड़ नहीं सकता मतलब रामू के पास कितने पैर हैं, ये सब क्या है उसकी स्टेट है, कितनी हाइट है, ये सब उसकी क्या है, स्टेट है। उसके बाद आता है बिहेवियर। बिहेवियर मतलब क्या होता है कि वो कैसे देखता है, कैसे खाता है, कैसे चलता है, कैसे दौड़ता है, ये उसकी क्या हो गई बिहेवियर, मतलब फंक्शनैलिटी। फंक्शनैलिटी को मेथड ही बोल सकते हैं, हाँ या ना। फंक्शनैलिटी, फंक्शन, मेथड, जैसे C प्लस प्लस आप लोगों ने पढ़ा होगा, उसको हम क्या बोलते थे, मेथड को वहां फंक्शन बोलते थे, हाँ या ना। और यहां पर इसको क्या बोलते हैं, आपको मालूम है कि जो हमारा सी होता है प्रोसीजर ओरिएंटेड होता है, मतलब प्रोसीजर मतलब भी फंक्शन होता है और फंक्शन ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज होती है। लेकिन ये ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज होती है, मेथड पर डिपेंड नहीं करती है, ऑब्जेक्ट पर डिपेंड करती है। तो यहां पर काफी चीजें हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं। उसके बाद जो तीसरी चीज आती है वो आती है identity. Identity used to identify the object uniquely. For example, अब मैं यहां पर एग्जांपल आपको बताता हूं तो आपको और अच्छे समझ में आएगा। वैसे इस आइडेंटिटी की, आइडेंटिटी की बात करूं तो ये कौन जनरेट करता है, जेवीएम इंटरनली जनरेट करता है। जैसे हमारी लोगों की आइडेंटिटी होती है वो एक इंटरनली बिहेवियर होता है, हम लोगों के अंदर डीएनए होता है, हमारे आइडेंटिटी आप बोल सकते हो यूनिकली जनरेट होता है, हाँ है ना। तो ऐसे ही हर ऑब्जेक्ट की एक आइडेंटिटी इंटरनली जनरेट होती है। उसके बाद for example marker is a real time entity that is called object. आप एक मार्कर की बात करें तो ये एक रियल टाइम ऑब्जेक्ट है। अब इसमें क्या होता है, इसका स्टेट क्या होगा बच्चों, नेम फ्लेयर का है भैया, कलर कैसा है, ब्लू है, बिहेवियर क्या होगा, it is used to write, इसको हम लिखने के लिए यूज करते हैं बच्चों। तो आपको यहाँ पे ये चीज समझ में आई। इसके बाद object define as declaration, instantiation और इनिशियलाइजेशन। ऑब्जेक्ट को हम तीन तरीके से डिफाइन करते हैं, पहला डिक्लेरेशन, इंस्टांशिएशन, तीसरा इनिशियलाइजेशन। पहला it represent the variable associate with object, मैं आपको बताऊंगा कैसे करते हैं आने वाले लेक्चर्स में। उसके बाद इंस्टांशिएशन हम कैसे करते हैं, मींस उसको इंस्टांट Object क्रिएट करना, इसमें हम लोग एक न्यू कीवर्ड का यूज करते हैं। New keyword is a Java operator that create the object. तो न्यू के बारे में हम बात करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। इसके बाद जो तीसरा होता है उसको बोलते हैं initialization. Means the new operator is followed by call to a constructor which initialize the new object.
अब ये तीनों डेफिनेशन है, डिक्लेरेशन, इंस्टांशिएशन, इनिशियलाइजेशन, जब हम ऑब्जेक्ट क्रिएट करेंगे तब इसको हम अच्छे से समझेंगे बच्चों। तो अभी आज के लेक्चर में हम इतना ही समझेंगे कि ऑब्जेक्ट क्या होता है, Class क्या होता है, इसकी हमने डेफिनेशन देखी। नेक्स्ट लेक्चर में हम देखेंगे कि how to create object in Java, object कैसे क्रिएट करते हैं और ऑब्जेक्ट को हम किस तरीके से यूज करते हैं। उसके बाद कुछ हम इसके प्रोग्राम भी देखेंगे बच्चों। तो बने रहिए कोडर के साथ। और अगर आप ये ट्यूटोरियल्स अच्छे से पढ़ते हो तो आप डेफिनेटली OCJP भी क्लियर कर पाओगे और ओरेकल जावा सर्टिफिकेशन आपको पता होगा, आप वो कोर्स भी क्लियर कर सकते हो। तो नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग मिलते हैं और देखेंगे किस तरीके से हम ऑब्जेक्ट को क्रिएट करते हैं और यूज करते हैं। तब तक के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद, बने रहिए कोडर के साथ। Thanks for watching.